Real Cricket 22 में प्लेटिनम कैटेगरी में भी काफ़ी ज़्यादा बदलाव हुए हैं। काफ़ी प्लेयर्स को प्रमोट करके प्लेटिनम बनाया गया है, तो इसके पुराने प्लेयर्स की रेटिंग्स में भी काफ़ी बदलाव हुए हैं। तो चलिए करते हैं प्लेटिनम कैटेगरी के पांच प्लेयर्स का रिव्यू।
Got him. That's a loose shot by the batsman.
पहले प्लेयर हैं मुशफिकुर रहीम। मुशफिकुर रहीम एक विकेट कीपर बैट्समैन हैं जो कि पहले भी प्लेटिनम कैटेगरी में ही थे। ये एक राइट हैंडेड रेडिकल बैट्समैन हैं जिनकी की टेक्निक्स पहले थी 82, अब है 68। पहले इनकी टाइमिंग 78 थी तो वहीं अब 76 है। गेंदबाजी ये करते नहीं हैं। पॉइंट्स पहले 11 थे तो वहीं अब 12 हैं। टेक्निक्स में काफ़ी पॉइंट्स काट लिए गए हैं और टाइमिंग में दो पॉइंट्स यानी कि इनको नुकसान उठाना पड़ा है। Hidden Ratings में पहले फील्डिंग इनकी 74 थी, अब है 72। तो वहीं एग्रेशन पहले इनका 72 था और अब भी 72 ही है। दूसरे प्लेयर हैं मोइन अली। मोइन अली एक ऑलराउंडर हैं जो कि पहले गोल्ड कैटेगरी में थे। इनकी टेक्निक्स पहले थी 76, अब है 70। टाइमिंग इनकी पहले थी 76, अब है 78। बॉलिंग में इनकी स्किल्स पहले 75 थी, अब है 70। मूवमेंट पहले 75 थी और अब है 72। पॉइंट्स पहले 9 थे और अब दिए गए हैं 14। सिर्फ टाइमिंग थोड़ी सी इंक्रीज हुई है, बाकी सब में पॉइंट्स डिक्रीज हुए हैं। Hidden Ratings में पहले इनकी फील्डिंग 72 थी, अब है 72 और बैटिंग एग्रेशन भी 76 सेम है। भले ही प्लेटिनम में आ गए हों, लेकिन मोइन अली की वैल्यू भी अब घट गई है। थर्ड प्लेयर है मोहम्मद नबी। यह अफगानी ऑलराउंडर पहले भी प्लेटिनम कैटेगरी में ही था। रेटिंग्स में पहले इनकी टेक्निक्स थी 75, अब है 68। टाइमिंग पहले थी 85, अब है 76। स्किल्स पहले 80 थी तो वहीं अब है 74 और मूवमेंट पहले 75 थी, अब है ओनली 70। पॉइंट्स पहले 9 थे और अब है 12। इनकी हर तरह की रेटिंग्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है, यानी कि इनकी वैल्यू भी काफ़ी डिक्रीज़ हो गई है। Hidden Ratings में फील्डिंग इनकी 72 है जो कि पहले 70 थी और बैटिंग एग्रेशन 75 सेम है। तो वहीं फोर्थ प्लेयर हैं आदिल राशिद। आदिल राशिद पहले गोल्ड कैटेगरी के नंबर वन लेग स्पिनर थे। अब देखा जाए तो अब इनको डिफेंसिव से बैलेंस्ड बना दिया गया है। इनकी टेक्निक्स पहले 52 थी, अब है 54। टाइमिंग पहले 54 थी और अब है 48। गेंदबाजी में देखा जाए तो स्किल्स 76 से अब 77 कर दी गई है और मूवमेंट डिक्रीज करके 82 से 79, पॉइंट्स 9 थे, अब 14 हो चुके हैं। ओवरऑल देखा जाए तो इनको भी थोड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। Hidden Ratings में पहले फील्डिंग 71 थी, अब 70 है। बैटिंग एग्रेशन 70 सेम है। तो वही पांचवें प्लेयर हैं दीपक चाहर। ये ब्रॉन्ज कैटेगरी में थे, जिनको कि अब काफ़ी ज़्यादा प्रमोशन मिला है और प्लेटिनम कैटेगरी में आ गए हैं। पहले ये डिफेंसिव थे तो वहीं अब इनको बैलेंस्ड बना दिया गया है। बैटिंग रेटिंग्स में इनकी टेक्निक्स पहले 55 थी, अब है 57। टाइमिंग पहले 60 थी और अब है 51। गेंदबाजी में पहले इनकी स्किल्स थी 70 और अब है 72। मूवमेंट में पहले इनकी मूवमेंट थी 74 और अब है 80। पॉइंट्स पहले 8 थे तो वहीं अब 14 दिए गए हैं। टाइमिंग डिक्रीज हुई है लेकिन बाकी सब में फ़ायदा हुआ है, यानी कि दीपक चाहर को फिर भी अच्छा बनाया गया है। फील्डिंग इनकी पहले थी 76, अब है 71। बैटिंग एग्रेशन 70 सेम है। तो ये है प्लेटिनम कैटेगरी के पांच प्लेयर्स का रिव्यू। आपको इनमें से कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा अच्छा लगा हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
बढ़िया छह रन। मजा आता है इनको इस अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए देखने में।